आज हमारी किचन में बनेगा सबका favourite mushroom duplex. Mushroom duplex सबको बहुत ज़्यादा पसंद होता है। कोई ही ऐसा बंदा होगा जिसको ना ये पसंद हो। मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद है और मेरी फैमिली में भी सबको पसंद है और ये मेरे घर पे ये नॉर्मली बनते रहते हैं। तो देखिए गर्मा गर्म डुप्लेक्स मैंने बनाए हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। अगर हम कभी रेस्टोरेंट वगैरह भी जाते हैं तो सबसे पहले मुझे यही स्नैक ऑर्डर करना होता है क्योंकि ये मेरा बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 400 ग्राम mushroom लिए हैं, इनको पहले मैंने धो लिया है। धोने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा डालिए और थोड़ा सा पानी डालिए। अब इसको आपने अच्छी तरह रब करना है। इस तरह अपने हाथों से अच्छी तरह रब कीजिए, जो भी इसके ऊपर एक्स्ट्रा डस्ट वगैरह होगी, जो भी पेस्टिसाइड्स वगैरह लगे होते हैं वो सारे निकल जाएंगे और ये बिल्कुल क्लीन हो जाएंगे। इस तरह आपने दो से तीन मिनट इसको अच्छी तरह एक एक mushroom को रब करना है और उसके बाद फिर आपने इसको रनिंग वाटर में धो लेना है। थोड़ा सा पानी और डाल लीजिए अगर आपको ड्राई लग रहा है। मैदे से ही इसको रब करना है। अब ये mushroom है ऊपर से बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। अब मैं इसको धो लेती हूँ अच्छी तरह। धोने के बाद आपने इसकी जो अंदर की डंठल हैं वो निकालनी है और इनको कपड़े से ड्राई करना है या फिर नैपकिन के साथ आप इसको ड्राई कर सकते हैं। इन डंठल को आप निकाल लीजिए, इनको आपने फेंकना नहीं है, इसका भी यूज़ हम आपको बताएंगे। इस तरह इसका डंठल निकालेंगे और इसके अंदर हमने फिलिंग बनानी है, पालक की फिलिंग बनाएंगे। पालक और पनीर की फिलिंग इसके अंदर डलती है, तो इसको निकाल के पहले आपने अच्छी तरह ड्राई कर लेना है। अब ये जो mushroom है बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं। आप इनको फ़ैन के नीचे भी थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक बंच छोटा पालक का लिया था, उसको धो के अच्छी तरह साफ़ करके फिर हमने इसकी कटिंग कर ली है। पालक को आपने अच्छी तरह बिल्कुल बारीक चॉप कर लेना है। अब ये जो हमारे डंठल निकले के mushroom के अंदर से, इनको भी आपने अच्छी तरह चॉप कर लेना है। चाहे तो आप अपने हाथों से चॉप कर लीजिए या फिर किसी भी चॉपर में डाल के इसको थोड़ा सा दरदरा रखिए। अब mushroom की चॉपिंग भी बहुत अच्छी हमने कर ली है। अब इसका तड़का बनाएंगे। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है। पैन के अंदर सिर्फ एक चम्मच आपने ऑयल या घी का डालना है। सिर्फ एक ही चम्मच डालिएगा, इसमें ज़्यादा घी या तेल नहीं डलता है। यहाँ पे इसके अंदर जीरा डाल देते हैं। जब जीरा क्रैकल हो जाएगा तब इसके अंदर डालेंगे अदरक और लहसुन की पेस्ट। अदरक लहसुन की पेस्ट आपने इसके अंदर दो चम्मच के करीब डाल देनी है और इसको अच्छी तरह भून लेना है। बहुत ज़्यादा कलर नहीं लेके आना है, बस इसको थोड़ा सा भूनेंगे और इसका हल्का सा कलर चेंज करेंगे। जब ये भुन जाएगा तब हम इसके अंदर डाल देंगे चॉप किए हुए mushroom. इस फिलिंग के अंदर बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डलते हैं और बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट भी नहीं डलते हैं। हमने पहले mushroom को एक मिनट के लिए सौटे करना है क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा पकाने की भी ज़रूरत नहीं है कि पालक बहुत जल्दी पक जाती है और mushroom भी बहुत ज़्यादा जल्दी पक जाते हैं। यहाँ पे हम इसको अब कुक करेंगे, एक से दो मिनट के लिए आप कुक कर लीजिए। उसके बाद फिर आपने पालक को डाल देना है। पालक जो होती है वो पानी छोड़ती है, तो इसको आपने ड्राई करना है क्योंकि जो फिलिंग है वो ड्राई होनी चाहिए। इसके अंदर जो पानी है वो सुखा लेना है। मसाले हम इसको अंदर बाद में डालेंगे।
इसको हम चलाते हुए पका रहे हैं और इसका जब तक पानी नहीं सूखेगा तब तक हमने इसको कुक करना है। थोड़ा सा नमक डाल लीजिए फिलिंग में। नमक डालने से पालक पानी छोड़ देगी और ये सूख भी जाएगा। यहाँ पे हमने हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया है, एक चम्मच के करीब। आप मिर्ची अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं। कुक करते समय अब इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च डालिए। काली मिर्च का टेस्ट इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा एनहेंस कर देगा। बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आता है। आधा चम्मच के करीब आप इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर डाल देते हैं। मैं हमेशा फ्रेश काली मिर्च को ग्राइंड करके डालती हूँ, तो इस तरह आप भी यूज़ कर सकती हैं। इसको भी आपने अच्छी तरह इसके साथ पकाना है। दो से तीन मिनट लग जाएंगे इसका पानी सूखने में। हाई फ्लेम पे मत कीजिएगा, इसको मीडियम फ्लेम पे ही कुक करें ताकि इसका जो पानी है अच्छी तरह सूख जाए और ये जले भी नहीं, नहीं तो ये जल जाती है। यहाँ पे जब पालक अच्छी तरह कुक हो गई है तो इसके अंदर हमने पनीर ग्रेट करके डालना है। मैंने हंड्रेड ग्राम के करीब पनीर लिया है। मेरे पास ऐसे ही घर पे हमेशा पनीर पड़ा रहता है, उसी में से मैंने एक टुकड़ा निकाला और ग्राइंड करके इसके अंदर डाल दिया है। पनीर से ही इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जब हम मार्केट से खाते हैं डुप्लेक्स तो उसके अंदर पनीर होता है, चीज़ भी होता है। आप अपनी टेस्ट के अनुसार इन चीज़ों को डाल सकते हैं। कई लोग तो इसके अंदर प्याज भी डालते हैं, लेकिन मैंने नहीं डाले हैं। वो आपका टेस्ट है जैसा वैसा इसकी फिलिंग को आप बना लीजिए। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, फिलिंग के अंदर पानी नहीं होना चाहिए, ड्राई होनी चाहिए। फिलिंग आप कोई भी इसके अंदर इस तरह यूज़ कर सकते हैं। अब ये फिलिंग हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसको आप ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद इसको यूज़ करते हैं। अब हमने एक बाउल लिया है, इसके अंदर मैदा डालेंगे। मैदे के हमने तीन से चार चम्मच इसके अंदर डाल लेने हैं। मैदे के साथ हम इसके अंदर कॉर्नफ्लावर डालेंगे। कॉर्नफ्लावर के भी हमने तीन चम्मच ऐड कर लेने हैं इसके साथ। तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर के हैं और चार चम्मच हमारे मैदे के हैं। थोड़ा सा इसके अंदर नमक भी डालेंगे। और यहाँ पे मेरे पास पराठा मसाला है, भोज का है, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये आप इसके अंदर चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन पराठे मसाले के अंदर सारे इंग्रेडिएंट हैं, जैसे जीरा है, इसके अंदर बहुत सारे हर्ब्स भी हैं, तो इसके बहुत अच्छे टेस्ट आते हैं। तो इसको भी आपने इसके साथ अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद इसका हमने घोल बनाना है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए सेमी थिक घोल बना लेंगे। घोल है जो हमारा बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। जो डुप्लेक्स है हमारे उनके ऊपर अच्छी तरह लग जाए इतनी थिकनेस इसकी होगी। इसको आप अच्छी तरह बीट कीजिए, इसके अंदर कोई भी लम्प्स नहीं रहने चाहिए। अब लीजिए, ये घोल हमारा बनकर तैयार है, फिलिंग हमारी रेडी है। डुप्लेक्स को जो हमारे mushroom बनाने के लिए रखे हुए हैं वो भी हमने सुखा के रखे हुए हैं। यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसके अंदर चीज़ डालूंगी, चीज़ से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। चीज़ आपने तब डालना है जब आपकी फिलिंग थोड़ी ठंडी हो जाए, गर्म में नहीं डालेंगे, नहीं तो ये काफ़ी च्यूई सा टेक्सचर दे देगा आपको।
अब हमने एक mushroom लेना है, उसके अंदर से बिल्कुल फिल अच्छी तरह खाली करके उसका होल सा बना के उसके अंदर फिलिंग डालनी है। फिलिंग को आप थोड़ा सा इस तरह दबा कर डालिएगा, ऊपर की तरफ ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। फिलिंग को आपने बहुत अच्छी तरह दबा देना है और बिल्कुल लेवल में होनी चाहिए। और दूसरा जो mushroom है हमारा, उसके अंदर भी आपने फिलिंग डाल लेनी है। दोनों में फिलिंग डालने के बाद इसको हम फिर एक दूसरे के ऊपर रख के बंद करेंगे। अंदर की तरफ आपने जो इसकी डंठल निकाली है, आप चाकू से थोड़ा खाली भी कर सकते हैं। दोनों पीस में आपने बराबर बिल्कुल अच्छी सी फिलिंग डाल के इसको एक दूसरे के ऊपर रखना है और दबा देना है। मुझे थोड़ी सी फिलिंग इसमें ज़्यादा लग रही है, इसको हटा देती हूँ। और यहाँ पे इसको इस तरह बराबर कर लेते हैं। बराबर करने के बाद इसके अंदर दो टूथपिक लगाएंगे, एक साइड एक, एक इस साइड लगाएंगे, एक हम दूसरी साइड लगाएंगे, क्योंकि जब हमने इसकी कटिंग करनी है तो दोनों टूथपिक विजिबल होने चाहिए, क्योंकि इसको टूथपिक के साथ ही आप इंजॉय करेंगे। लीजिए, ये दोनों टूथपिक हमारी लग गई हैं। इसी तरह हमने सारे पीसेस अपने रेडी कर लेने हैं, उसके बाद हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो लीजिए, सारे डुप्लेक्स हमने इस तरह बनाकर रेडी कर लिए हैं। अब इनको हम कोट करेंगे इस वाले घोल में। ये जो घोल है इसको पहले आप एक बार मिक्स कर लीजिए। और यहाँ पे हमने ब्रेड क्रम्स भी लिए हैं। ब्रेड क्रम्स हम बाद में लगाएंगे इसके ऊपर क्रंच देने के लिए। यहाँ पे एक एक डुप्लेक्स को आपने इसके अंदर डालना है और चम्मच की हेल्प से आप पूरे के ऊपर अच्छी सी कोटिंग कर दीजिए। घोल आपका पतला नहीं होना चाहिए। अगर आपका घोल ज़्यादा पतला होगा इसके ऊपर टिकेगा नहीं और फिर आपके जो mushroom है तेल में जाते ही फट जाएंगे। अब हमने इसके ऊपर इस तरह कोटिंग करनी है। आप अपने हाथों को थोड़ा सा मैस होने से बचाएं और इसको इसी तरह घुमाते हुए अच्छी तरह कोट करें और सभी पीसीस को कोट करके आप एक से आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे तो ये, ये फ्राई होने में बिल्कुल आपको तंग नहीं करेंगे, ना ही तो ये पानी छोड़ेंगे। सारे पीसेस हमारे इस तरह रेडी हो गए हैं। अब हम इनको करते हैं फ्राई। फ्राई करने के लिए मीडियम फ्लेम पे आपने ऑयल को गर्म कर लेना है। ऑयल बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये बिल्कुल ऊपर से अच्छी जल्दी से पक जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। मीडियम फ्लेम पे आपने इनको डालना है। जब आप डालोगे थोड़ा सा घुमा के डालिएगा ताकि एक साइड से थोड़ा सा इस पे ऑयल लगे और फिर टर्न होने में ईजी रहे, ये नीचे तले में चिपके ना। इस तरह मैं थोड़ा सा घुमा के डाल रही हूँ। पीसेज आपने उतने डालने हैं जितना आपका सरफेस है कढ़ाई का या फिर पैन का, उसके हिसाब से डाल के आप इनको अच्छा सा क्रिस्प होने तक पकाइए।
जब आप इनको कुक कर रहे हो तो इसके अंदर से पानी के छींटे निकलेंगे क्योंकि mushroom के अंदर पानी बहुत ज़्यादा होता है। आप इनको डबल फ्राई भी कर सकते हैं। इस तरह फ्राई करके निकाल लीजिए। मेरे वाले बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो गए हैं। अब इसी तरह मैं सारे लॉट अपने फ्राई कर लेती हूँ। आप जब भी इसको फ्राई कर रहे हैं ध्यान से करिएगा क्योंकि तेल के छींटे इसके अंदर आते हैं, क्योंकि इसके अंदर पानी है, फिलिंग भी है, तो ये छिटकते हैं थोड़े-थोड़े। तो ध्यान से फ्राई कीजिएगा। ये सारे लॉट हमारे हमने इस तरह फ्राई कर लेने हैं और आप इनको फ्रोज़न करके भी रख सकते हैं। जब आपके गेस्ट आएँ तब इनको फ्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। मैंने हल्के से फ्राई करके रख लिए थे। अब हम इसको डबल फ्राई कर लेंगे। डबल फ्राई करने से इसका जो टेस्ट है और इसका जो क्रंच है वो डबल हो जाता है। इसको डबल फ्राई करके हम सर्व करेंगे। तो देखिए सारे डुप्लेक्स हमारे बन गए हैं। आपने इनको तभी फ्राई करना है जब आपने इसको खाना है या फिर अपने गेस्ट को सर्व करना है। ये गर्मा गर्म ही अच्छे लगते हैं और आप टेक्सचर देखिए इनका कितना बढ़िया आया है। अब इसकी कर लेते हैं कटिंग। इसको ऐसे डायरेक्टली सर्व नहीं किया जाता है, इसको हम कट करके सर्व करते हैं। इसको आपने बीच में से किसी भी इस तरह अच्छी तेज़ धार वाले चाकू से कट करना है क्योंकि इसकी जो ऊपर वाली लेयर है वो निकले ना। इस तरह मैंने इसको कट किया है। आप देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारे ये डुप्लेक्स बनकर तैयार हुए हैं। जब तक मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ आप हमें ज़रूर बताइएगा कि आप किस सिटी से हमारा ये वीडियो देख रहे हैं और किस किस को डुप्लेक्स खाना पसंद है और कौन-कौन अपने घर पे बनाता है। एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप इसको टोमेटो केचप के साथ, ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए। आपके घर वालों को, आपके गेस्ट को बहुत ही ज़्यादा ये पसंद आने वाले हैं। और लास्ट में एक काम ज़रूर कीजिएगा, इसके ऊपर चाट मसाला डालिएगा। मैं यहाँ पे भोज का चाट मसाला यूज़ कर रही हूँ। चाट मसाला आप, आपके पास कोई भी हो, आप इसके ऊपर से हल्का सा स्प्रिंकल कर दीजिए, इसका टेस्ट दुगना हो जाएगा। आगे हम नई रेसिपी के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।